कहानी, raju कि समझदारी। जतनपुर में लोग बीमार हो रहे थे। डॉक्टर ने बीमारी का कारण मक्खी को बताया। जतनपुर के पास एक कूड़ेदान है, उस पर ढेर सारी मक्खियां रहती हैं। वह उड़कर सभी घरों में जाती, वहां रखा खाना गंदा कर देती। उस खाने को खाकर लोग बीमार हो हो रहे थे। राजू दूसरी क्लास में पढ़ता है। उसकी मैडम ने मक्खियों के कारण फैलने वाले बीमारी को बताया। राजू ने मक्खियों को भगाने की ठान ली। घर आकर माँ को मक्खियों के बारे में बताया। वह हमारे खाने को गंदा कर देती हैं, घर में आकर गंदगी फैल जाती है, इसे घर से बाहर भगाना चाहिए। राजू बाजार से एक फिनाइल लेकर आया। उसके पानी से घर में साफ सफाई हुई। रसोई घर में खाना को ढकवा दिया गया, जिसके कारण मक्खियों को खाना नहीं मिल पाया। दो दिन में मक्खियां घर से बाहर भाग गई, फिर घर के अंदर कभी नहीं आई। मोरल, स्वयं की सतर्कता से बड़ी-बड़ी बीमारियों से बचा जा सकता है। आपको ये कहानी कैसी लगी? अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी तो आप इस चैनल को, इस वीडियो को लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।